नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pharmahuts में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Cystitis के ट्रीटमेंट के बारे में। दोस्तों, Cystitis एक ऐसी बीमारी है जिसमें आपके यूरिनरी bladder यानी कि मूत्राशय में इन्फ्लामेशन हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं कि इसका कारण क्या होता है, इसको हम कैसे ट्रीट कर सकते हैं और इसमें क्या-क्या Symptoms आपको दिखाई पड़ते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि Cystitis होता क्या है, तो आपको यूरिनरी bladder के बारे में पता होगा कि जहाँ पर यूरिन स्टोर होता है और यूरिनरी bladder एक तरह से यूरिन को स्टोर करके रखता है ताकि हमें बार-बार यूरिनेशन के लिए न जाना पड़े। तो कई बार यूरिनरी bladder में इन्फ्लेमेशन हो जाता है, इसमें स्वेलिंग आ जाती है, तो इसी को हम लोग Cystitis बोलते हैं। ऐसी कंडीशन में आपको बार-बार पेशाब करने जाना पड़ सकता है और आपके यूरिनरी bladder में दर्द होता है। आप समझ नहीं पाएंगे यूरिनरी bladder में कैसे दर्द होगा, तो आप ऐसे समझिए कि पेनिस के ऊपर के साइड में आपको हल्का सा पेन होगा, लेकिन हाँ पेट के अंदर में होगा, यानी कि नाभि के नीचे। तो अगर ऐसा पेन होता है और लंबे समय तक चलता है तो हो सकता है कि आपको यूरिनरी bladder में इन्फ्लेमेशन हो गया हो। अभी हम बात करते हैं इसके कारण के बारे में कि यूरिनरी bladder में इन्फ्लेमेशन होने का रीज़न क्या होता है। तो कभी-कभी मान लीजिए अगर आपको कभी इंजरी हो जाती है, यानी कि उस साइड पे अगर आपको चोट लग जाती है, तब आपको ये प्रॉब्लम आ सकती है। इसके अलावा कई बार पैरालिसिस की वजह से भी लोगों में ये प्रॉब्लम आती है। इसके अलावा सबसे जो कॉमन रीज़न है वो है UTI इंफेक्शन, यानी urinary tract infection. अगर आपको urinary tract infection है तो Cystitis होने के चांसेस ज़्यादा ही बढ़ जाते हैं। और आपको अगर यूरिनरी bladder में स्टोन है यानी कि पथरी है तो उस कंडीशन में भी Cystitis होने के खतरे रहते हैं। इसके अलावा urethra में कंजेशन होने के कारण भी ऐसा हो सकता है, यानी कि हो सकता है urethra में कुछ जम गया हो, खास करके स्टोन ही होता है। अगर आपको urethra में भी स्टोन हो चुका है उस टाइम पे भी, या किसी भी वजह से अगर कंजेशन हो गया हो, जमाव हो गया हो, तो Cystitis होने का खतरा रहता है। तो ये सभी रीज़न होते हैं। अभी हम बात कर लेते हैं कुछ साइन और Symptoms के बारे में कि क्या Symptoms आपको दिखाई पड़ते हैं। तो अगर यूरिनरी bladder में आपको सीवियर पेन होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया ना कि पेनिस के ऊपर नाभि के नीचे थोड़ा सा पेट में के अंदर में अगर आपको दर्द हो रहा है और वो दर्द बहुत ज़्यादा हो रहा है तो ये Cystitis के लक्षण हो सकते हैं, उसके सिम्टम में ऐसा ही होता है। इसके अलावा आपको हाइपर यूरिनेशन होता है, यानी बार बार पेशाब लगती है, बार बार जाना पड़ता है। और इसके अलावा पेशाब में जलन होती है, बर्निंग सेंसेशन का अनुभव होता है। और कभी-कभी यूरिन के अंदर में अगर आपको पस आ रहा है तब ये साइन और सिम्टम भी you, urinary tract infection या फिर आप कहते हैं Cystitis का हो सकता है, यानी कि आपके यूरिनरी bladder में इन्फ्लेमेशन का हो सकता है।
इसके अलावा लोअर एब्डोमेन में पेन होता है और ये जो पेन होता है ये पीछे के साइड में लगा करके होता है, यानी कि आपको आगे और पीछे दोनों के साइड में पेन होगा और वो एब्डोमेन के लास्ट मतलब पेट के जो सबसे नीचे वाला पार्ट है वहाँ पे होगा। तो इस तरह का पेन भी होता है Cystitis में, यानी कि यूरिनरी bladder के इन्फ्लेमेशन में। अभी हम बात करते हैं ट्रीटमेंट में कौन सी Medicine दी जाती है। दोस्तों, आपको ये Medicine अपने मन से नहीं लेनी है, बस जानकारी के लिए बताई जाती है। तो Cystitis के ट्रीटमेंट में कुछ Medicine दी जाती हैं जिसमें नॉरफ्लॉक्सासिन टैबलेट दी जाती है विद लैक्टिक एसिड बैसिलस, इसकी कॉम्बिनेशन आती है। इसके अलावा आ, मतलब इसके जगह पे नॉरफ्लॉक्सासिन की जगह पे आपको लिवोफ्लॉक्सासिन भी दी जा सकती है। और ये टैबलेट एक एक टैबलेट सुबह और शाम खानी होती है, मतलब सुबह और शाम का वीडी खानी होती है, ओके। यानी कि या तो नॉरफ्लॉक्सासिन दी जाएगी या फिर लिवोफ्लॉक्सासिन दी जाएगी, दोनों में से एक ही दी जाएगी। इसके साथ में एक सिरप दिया जाता है डाइसोडियम हाइड्रोजन सिट्रेट, और इसको कैसे पीना होता है, तो इसको हमें पीना होता है दो चम्मच एक कप पानी में मिला करके सुबह दोपहर शाम, यानी कि दिन में तीन टाइम आपको पीना होता है। याद रखें कि इस सिरप को आप डायरेक्ट ना पिएं, इसे डाइल्यूट करके यानी पानी में मिला करके ही पिएं। इसके अलावा विटामिन ए की कैप्सूल दी जाती है जो आपको सुबह शाम खानी होती है। दोस्तों, ये सारा ट्रीटमेंट अगर आपका हो रहा है और आप ठीक नहीं हो रहे हैं तो अपने डॉक्टर से आप कंसल्ट कर सकते हैं। अगर आप और भी कॉम्प्लिकेशंस महसूस कर रहे हैं तो अपने डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, कुछ ऐसी बीमारियां ये सब होती हैं जिसमें आपको अपने आप से Medicine नहीं लेनी चाहिए, डॉक्टर से जांच करानी चाहिए। बिना डायग्नोसिस के कोई भी बीमारी का इलाज घातक सिद्ध हो सकता है, इस वजह से ध्यान रखें। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो चैनल को Subscribe कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक करके दोस्तों के पास जरूर शेयर करिएगा, हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करिएगा। दोस्तों, हमारे हेल्थ मुखिया चैनल को भी Subscribe कर सकते हैं और हमारा एक Pharmahuts क्विक या शॉर्ट एक नया चैनल है जिसपे हम छोटे समय में आपको बहुत सारी जानकारियाँ देते हैं, वो भी आप Subscribe कर सकते हैं। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।